अदरक का ये नुस्खा लगा लिया तो गंजे सर पे इतने बाल उगाएगा, बालों को इतना लंबा और घना बनाएगा कि कटवाते रह जाओगे। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ayurved के health and beauty secret में। गाइस, आज के इस वीडियो में मैं फिर से लेकर आ गई हूँ आपके लिए एक hairgrowth remedy जो कि आपके सर के गंजेपन को दूर कर आपके झड़े बालों को दोबारा से उगाएगा और आपके बालों को तेज़ी से लंबा, घना और मोटा बनाएगा। तो इसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और इसे इसके फ़ायदे इतने ज़्यादा बेनिफिशियल हैं गाइस, इतने ज़्यादा अमेजिंग है कि आप खुद सरप्राइज रह जाओगे। इसी तरह की hairgrowth से रिलेटेड अच्छी अच्छी वीडियोस मैं लेकर आती रहती हूँ, तो चैनल SUBSCRIBE करना तो बनता है। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दें, चैनल SUBSCRIBE करके बेल आइकन को दबा दें, ऑल ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें ताकि आपको हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन हमेशा मिलती रहे। इसके अलावा आपका कोई भी क्वेरी है या आपकी कोई स्किन या हेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। सो गाइस, चलिए आज की रेमेडी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए गाइस मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का अनियन लिया, इसको मैंने छील लिया है और इसको मैं जिंजर ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लूँगी। आप चाहें तो इसके छोटे छोटे पीसेस काट कर इसे मिक्सी में पीस कर भी इसका पेस्ट तैयार कर सकते हो। जिंजर ग्रेटर की हेल्प से इसको कस के मैं इसका सारा जूस निकाल लूँगी। गाइस, प्याज में सल्फर प्रचुर मात्रा में पाया जाता है जो बालों के झड़ने की प्रॉब्लम को दूर करता है। सल्फर सर के गंजेपन को दूर करके सर पे नए बाल उगाने में मदद करता है। साथ ही प्याज में जिंक और फास्फोरस जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो बालों को पूरी तरह से स्वस्थ बनाते हैं, सुदृढ़ बनाते हैं, बालों को जड़ों से मजबूत बनाते हैं और hairgrowth को भी तेज़ी से प्रमोट करते हैं। प्याज हमारे बालों के लिए वरदान होती है। गंजे सर पे नए बाल उगाने में, सर का डैंड्रफ, खुजली और जुएँ, लीखें ये सब दूर करने में प्याज बहुत फ़ायदेमंद होती है। प्याज में anti anti bacterial, anti fungal properties होती हैं, एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज होती हैं। ये हमारे स्कैल्प की सारी प्रॉब्लम को दूर करता है, बालों की ड्राइनेस को दूर कर बालों को सॉफ्ट और सिल्की शाइनी बनाने में भी मदद करता है। तो प्याज को मैंने कद्दूकस कर लिया है। नेक्स्ट चीज़ मैंने यहाँ पर लिया है जिंजर यानी कि अदरक। अदरक हमने यहाँ पर तीन छोटे छोटे टुकड़े लिए हैं। आप यहाँ पर चाहें तो एक इंच के लगभग अदरक का टुकड़ा ले सकते हैं। इसको भी मैं जिंजर ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लूँगी। अदरक में भी जिंक, फास्फोरस, पोटेशियम जैसे तत्व पाए जाते हैं। ये हमारे बालों के झड़ने, टूटने की प्रॉब्लम को दूर करता है। यदि आपके बाल बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं, बहुत पतले हैं तो आप ये नुस्खा ज़रूर इस्तेमाल कीजिए गाइज। आपके बालों के जो पतलेपन की समस्या है वो दूर होगी, बाल पूरी तरह से स्वस्थ होंगे, मजबूत होंगे, बाल मोटे होंगे। और अदरक हमारे हेयर फॉल को कंट्रोल करता है। गंजे सर पे बहुत जल्दी से नए बाल उगाने में अदरक फ़ायदेमंद होता है। मैं खुद इन सारी रेमडीज़ का यूज़ करती हूँ गाइज, मुझे बहुत सारा फ़ायदा मिलता है। तो आप भी इन रेमडीज़ का ज़रूर यूज़ करें, आपको भी ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। तो अगर आपके बाल बुरी तरह से झड़ गए हैं, आपके सर पे पैचेस पड़ गए हैं, आपके सर पे गंजापन होता जा रहा है तो आप इस रेमडी का ज़रूर इस्तेमाल करिएगा। तो मैंने यहाँ पर दोनों चीज़ों को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। उसके बाद मैं कपड़े की हेल्प से इसको छान कर इसका जूस निकाल लूँगी। आप चाहें तो चाय छन्नी की हेल्प से भी इसको छान सकते हैं।
या फिर आप इसे हेयर मास्क की तरह यूज करना चाहते हैं तो इन दोनों रेमेडीज, इन दोनों चीज़ों को मिक्सी में डालकर बिल्कुल फाइन स्मूथ पेस्ट तैयार कर लीजिए और एज ए हेयर मास्क भी आप इसको यूज कर सकते हैं। तो इसको मैंने अच्छे से छान लिया है, इसका सारा जूस निकाल लिया है। तो काफ़ी सारा जूस हमें यहाँ पर मिल जाता है। और, और गाइज अगर आप के सर पे गंजापन है तो आप इस तरह से इसका जूस निकाल कर फ्रिज में लगभग एक हफ्ते के लिए स्टोर भी कर सकते हैं और आप इसको रेगुलर यूज़ कर सकते हैं। तो इसका जूस हमने यहाँ पर निकाल लिया है गाइज। उसके बाद इसमें हम और भी चीज़ें ऐड करेंगे। तो ये बहुत ही अच्छा हमारा hairgrowth mask बनकर रेडी हो जाता है। तो इसको आप चाहें तो फ्रिज में एक हफ्ते के लिए स्टोर कर सकते हैं। अगर समर बहुत ज़्यादा है यानी गर्मियाँ बहुत ज़्यादा है तो आप इसको दो से तीन दिन के लिए ही स्टोर करें। अगर विंटर है तो आप इसको एक हफ्ते के लिए किसी बॉटल में भरकर फ्रिज में स्टोर कर दीजिए और जब भी आपको अप्लाई करना हो आप इसको बाहर निकाल कर रख दें और उसके बाद आप इसको इस्तेमाल करें। सो गाइस इसमें और भी चीज़ें डालेंगे जिससे इसकी जो गुडनेस और ज़्यादा इन्हेंस हो जाती है। आप चाहें तो सिर्फ इन्हीं दो चीज़ों का जो जूस है उसे यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर आप अपने baldness को जल्दी से दूर करना चाहते हैं, जल्दी से नए बाल उगाना चाहते हैं, hairgrowth को भी तेज़ी से प्रमोट करना चाहते हैं और अगर आपको बहुत ही एक्सट्रीमली हेयर फॉल हो रहा है तो उसे कंट्रोल करना चाहते हैं तो इसकी गुडनेस को और ज़्यादा इन्हेंस करने के लिए हम इसमें और भी रेमडीज ऐड करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर लिया कैस्टर ऑयल, जो कि आपको ईजिली किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाता है। कैस्टर ऑयल में भी विटामिन ए और विटामिन बी जैसी प्रॉपर्टीज होती हैं, साथ ही इसमें एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज भी होती हैं जो हमारे स्कैल्प की डैंड्रफ को दूर करती हैं, खुजली को दूर करती हैं, हमारे बालों को चमकदार बनाने में, मोटा घना और स्वस्थ बनाने में, झड़े बालों को दोबारा से उगाने में भी कैस्टर ऑयल बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो आधा चम्मच मैंने यहाँ पर कैस्टर ऑयल लिया, आप चाहे तो एक चम्मच ले सकते हो। जैसे सर का गंजापन दूर करने में कैस्टर ऑयल के फ़ायदे बेमिसाल हैं, साथ ही ये बालों को चमकदार और सिल्की बनाने में भी अच्छा काम करता है और हेयर फॉल को कंट्रोल करने में भी बहुत कारगर होता है। यानी कि ऑलिव ऑयल मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक चम्मच, आप चाहें तो इसकी जगह पर कोकोनट ऑयल भी डाल सकते हैं या फिर ऑलिव ऑयल ही ले सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो गाइस इस रेमेडी को फ्रिज में स्टोर करके भी एक हफ्ते के लिए रख सकते हैं, लेकिन बेहतर होगा कि आप इस रेमेडी को ताज़ा बनाएं और ताज़ा ही इस्तेमाल करें, इससे आपको ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे। लेकिन आपके पास समय नहीं है तो आप इसको स्टोर भी कर सकते हैं। और अगर आपके सर पे बहुत ज़्यादा गंजापन है तो आप इस रेमेडी का डेली यूज़ करें। डेली आपको अपने गंजे सर पे इसको लगाना है, लगाकर मसाज करनी है, उसके बाद फिर से इस रेमेडी को लगाकर ऐसे अपने स्कैल्प पर छोड़ देना है। कोई भी इसका नुकसान नहीं है गाइज, किसी भी तरह की आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, बल्कि ये रेमेडी आपके सर के डैंड्रफ को, जुओं को नष्ट करती है, स्कैल्प की खुजली को दूर करती है। अगर आपके बाल जड़ों से बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं, बालों की जड़ों में दर्द होता है तो उस प्रॉब्लम को भी ये नुस्खा दूर करता है। साथ ही ये नुस्खा hairgrowth को बहुत तेज़ी से प्रमोट करता है, गंजे सर पे बाल उगाने में बहुत ज़्यादा कारगर है। तो चलिए जान लेते हैं इसको कैसे अप्लाई करना है। तो फ्रेंड इस तरह से इस मास्क को आपको मांग कर करके अपने स्कैल्प अप्लाई करना है। आप चाहें तो इसको किसी स्प्रे बॉटल में भरकर स्प्रे करके भी अपने स्कैल्प पर लगा सकते हैं, या फिर इस तरह से कॉटन की हेल्प से मांग कर करके अपने पूरे स्कैल्प पर अच्छे से लगा लीजिए। इसे लगाकर हल्के हाथों से मसाज कीजिए। मसाज करने के बाद आप इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए।
अगर आप शैम्पू करना चाहते हैं तो इसे लगाने के एक घंटे बाद आप शैम्पू कर सकते हैं, या फिर इस नुस्खे को आप रात में लगाएँ और सुबह में आप शैम्पू कर सकते हैं। और अगर आप इसको ऐसे ही लगा कर रख सकते हैं तो आप इसको एक दो दिन रेगुलर लगाएँ, उसके बाद आप शैम्पू करें तो भी आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। गाइज़ आप इस नुस्खे को अपने गंजे सर पर डेली इस्तेमाल करें और अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं तो हफ्ते में दो से तीन बार आप इसका ज़रूर इस्तेमाल करें। और गाइज़ अगर आपका गंजापन पुराना है तो भी आप इस रेमेडी का ज़रूर इस्तेमाल करें, इसका कोई नुकसान नहीं है। इससे आपके गंजे सर पे नए बाल आएंगे। इसका आपको रेगुलर कम से कम दो से तीन महीने तक इस्तेमाल करना है। इसके रेगुलर यूज़ से आप देखेंगे आपके गंजे सर पे नए बाल आना शुरू हो जाएंगे। और अगर आपके रिसेंटली आपके जो है सर पे पैचेस पड़े हुए हैं तो बहुत जल्दी से आपके सर पे नए बाल आना शुरू हो जाएंगे। साथ ही साथ ये hairgrowth को भी तेज़ी से प्रमोट करता है। अगर आपके सर पे बेबी हेयर में बढ़ नहीं रहे हैं तो उनकी भी अच्छी सी ग्रोथ होगी। इस तरह से गाइज ये नुस्खा आपके हेयर फॉल को भी कंट्रोल करता है, झड़े बालों को दोबारा से उगाकर आपके बालों को रिस्टोर करता है, बालों को स्वस्थ, चमकदार, मजबूत बनाने में मदद करता है, सर के डैंड्रफ और जुए जैसी प्रॉब्लम को भी दूर करता है। तो इस नुस्खे का हफ्ते में दो से तीन बार आप ज़रूर इस्तेमाल करें गाइज, आप देखेंगे आपके बालों की सारी प्रॉब्लम दूर होगी।
और गाइज अक्सर इस तरह से हमारे हमारे मत्थे के जो इस साइड के बाल हैं यहाँ से जल्दी से हमारे बाल झड़ते हैं। खासकर ये पुरुषों में ज़्यादा देखा जाता है कि यहाँ से उनके बाल ज़्यादा झड़ते हैं। तो गाइज अगर आपको भी ये प्रॉब्लम है तो आप इस नुस्खे का ज़रूर इस्तेमाल करें, आपके बाल जल्दी से उगेंगे और आपका गंजापन दूर हो जाएगा।
और गाइज अगर आपके बाल बिल्कुल भी नहीं बढ़ रहे हैं तो आप इस रेमेडी को ज़रूर यूज़ कीजिए, आप देखेंगे आपकी hairgrowth भी तेज़ी से प्रमोट होने लगेगी।
और अगर आपका हेयर फॉल हो रहा है तीन चार बार के यूज़ से आप देखेंगे आपके हेयर फॉल काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाएंगे और इसके कुछ दिनों के इस्तेमाल से आपके झड़े बाल दोबारा से भी उग आएंगे।
सो गाइज ऐसे ही बहुत सारी रेमेडीज़ मैंने अपने चैनल पर शेयर की हैं, तो प्लीज़ आप उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो बहुत हेल्पफुल वीडियो है गाइज, सो प्लीज़ फटाफट से लाइक कर दीजिए। आपके लाइक से हमें बहुत सारा मोटिवेशन मिलता है, जिससे हमारा हौसला बढ़ता है और हम आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज़ लेकर आने की पूरी कोशिश करते हैं। अगर आपकी भी कोई स्किन या हेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, हम उसको रिप्लाई करेंगे या वीडियो बनाने योग्य होगा तो हम जल्दी उस पर वीडियो भी बनाएंगे। सो गाइज वीडियो से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। आज का वीडियो पसंद आया या फिर नहीं पसंद आया ये भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। सो गाइज फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर भी कर सकते हैं, इससे आपके और भी फ्रेंड फैमिली की मदद होगी, इससे हेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम है वह दूर होंगे। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks watching, take care, bye bye.